नमस्कार दोस्तों, टूदा पैंट में आपका स्वागत थे आज से हम लोग सुरुआत कर रहे हैं 28 सेकेंड ये के रिवीजन क्लासिस की और ये रिवीजन आपका जब तक चलेगा, जब तक आपके एकजाम सुरू नहीं हो जाते हैं हर दिन आपको कम से कम तीन क्लासिस मिलेंगी, पहली क्लास आपकी होगी तीन पीएम पर, दूसरी क्लास होगी छे पीएम पर, और तीसरी क्लास होगी नो पीएम पर, और ये मिनिमम आई, यानि कि आबस्यक्ता पढ़ने पर क्लासिस आपकी बढ़ाई भी जा सकती हैं तो आज हमारी सबसे पहली क्लास है जिसमें हम सुरू कर रहे हैं फर्स्ट फेपर की फर्स्ट यूनिट प्राचीन और मद्दिभारत में सिच्छा एजूकेशन इन एंसियंट एंड मेडिवल इंडिया और इस वीडियो में हम पढ़ेंगे बैदिक काल इन सिच्छा एजूके काल का जो समय सीमा है टाइम पीरेड है वो 25 इसापूर्व से 500 इसापूर्व है इस भी नहीं है ठीक है यह आपको ध्यान रखना है अब नेश्ट आता है बैदिक सिच्छा का आर्थ तो हमें फोकस किस पर करना है कि बैदिक कालिन सिच्छा बेदों पारादारिती ठीक है पाठे करम में आद्यात्मिक ता पर जोर था और प्रमुकुद्य से था मोच की प्राप्ति करना नेश्ट बात करते हैं पाठे करम तो बैदिक कालिन सिच्छा विवस्ता में पाठे करम में परा और अपरा परा का मतलब होता है आद्यात्मिक सिच्छा और अपरा का मतलब ह तो हमारे लोकिक जीवन से संबंदित सिच्छा होती है उसको हम कहते हैं अपरा सिच्छा ठीक है अपरा पाठे करम जो हमारे संसारिक जीवन से संबंदित होता है तो पाठे करम में परा और अपरा यानि कि आध्यात्मिक और संसारिक दोनों समाई थे तता आध्यात्मिक पर विसेश जोर था क्योंकि सिप्चा वबस्ता मूलत्या बेदौ पाराधारी थी परापाथे करम के अंतरगत धार्मिक साइथ वेध उपनिसद दर्सन साक्तर आधिकी सिख्चा दी जाती थी और अपरा के अंतरगत यानि कि जो हमारे सांसारिक जीवन से सम्मनित होगा श रागीत हस्तकला आयुर्वेद चिकित्साद की सिचह दिजाती सिच्छा लगती सोतार्ल शीक्वेट पा Genesis she kala निया श्चा विवस्तह में सिच्छा की सिच्छा कैसी थी तो प्राचीन भारतियसीच्छ्छ दो रूपों में विवाजित थी प्रारंबिक सिच्छा और उच्छ सिच्छा चाहें आप मद्दिकाल पड़ेंगे चाहें आप बौध काल पड़ेंगे सभी में आपको सिच्छा वबस्ता दो रूपों में विवाजित मिलेगी प्रारंबिक सिच्छा और उच्छ सिच्छा तो बैदिक काल में भी सिच्छा प्रारंबिक सिच्छा और उच्छ सिच्चा में विवाजिती आप सबसे पहले हम देखेंगे प्रारंबिक सिच्चा तो प्रारंबिक सिच्चा बालग को घर में ही दी जाती थी और सिच्चा का आरंब बिद्या आरंब संसकार द्वारा होता था ठीक है अब बिद्या आरंब संसकार की बात करते हैं तो सिंपल आप समझो बिद्या आरंब, दो सब्दों से मिलकर बनाए बिद्या प्लस आरंब, यानि कि बिद्या का आरंब, बिद्या की सुरुआत, ये संसकार कुल परोहित द्वारा संपन कराया जाता था, जो कुल का मुखिया होता था, वो इसे संपन कराता था, बालक को न अच्छर बन्वाता था यहीं से बिद्ध्या का आरंव हो जाता था बिद्ध्या की सुरुआत हो जाती थी संसकार आफके हर काल में इंपकर्ट्न ठीक है आब इसके बाध आति यह उच्छ देय किंप आरंविक इसके बालक को इनिस भी कहती है एक तो गुरुकुल का सामानेरत होता है गुरु का कुल का मतलब होता है परिवार यानि कि गुरु का परिवार सामानेत्या गुरुकुल बस्तियों से दूर उपबनों में जहां की पातावर्ड प्राकृतिक बातावर्ड में जहां की जलवाई स्वच हुआ करते थे और गुरु का नियंत कर औरे में अधुर्धू का आध्यात्मिक बातार और और आधरस,. था हम गुर्धु के बारे में बात कर सकते हैं कि गुर्धू कैसे थे उसका गुर१सित तो उच्च सिच्चा गुर्कुलों में हुआ करती थी और गुर्कुलों में प्रवेश की साधार पर होता था तो प्रारंबिक सिच्चा के बाद बालक गुर्कुल में प्रवेश लेने के लिए योग हो जाता था बैदी कालें सिच्चा विवस्ता में इंपोर्टेंट बात क लेपाते थी उच्छा उच्छा पाने के लिए बालकों का उपनेयन संस्कार होता है ठीक है उपनेृचा संसकर से आपके हूद कॵिष्चा पूछ लेते हैं यहीर को सम्झ में रखना जैसे काफी लोग से पूछ रहतें कि सर सोट कुईस्टन पर वीडियो बनाओ तो आपके यहां से सोट कोईस्टन भी कंपलीट हो जाएंगे सोट कोईस्टन ऐसे बात करते हैं उच्छ सिच्छा पाने के लिए बालकों का उपनेयन संस्कार होता था ठीक है उपनेयन सेरे मनी उपनेयन का साब्दी करत है चात्र को गुरु के समीप ले जाना यानि कि चात्र जो है घर में रहेकर सिच्छा प्राप्त कर रहा था अब वो गुरु के समीप जा तो उपनेन का साथिक अर्थ है चात्र को गुरु के समीप लाना उपनेन संसकार के लिए आयू ब्रामण के लिए आठ वर्स चत्रिये के लिए ग्यारा वर्स और बैस के लिए बारा वस्ती ठीक है यह आपको अलग-अलग बुकों में अलग-अलग भी मिल सकती है कई बुकों उनको सिच्चा देने का अधिकार था तो ब्रामण बच्चा अपने घर पर ही सिच्चा लेने लगता था शुरुआत में ठीक है यानि कि उसकी सिच्चा चोटे पर ही सुरू हो जाती थी लेकिन जो है छत्रिये और बैसे इनको सिच्चा प्राप्त करने के लिए बाहर जाना परता था इसलिए इनकी ये ज़्यादा है किसी सुम मूर्त में बालक का उपनें संसकार करने की परंपराती ठीक है उपनें संसकार के बाद बालक दिज या ब्रह्मचारी या अंतेवासी अंतेवासी का मतलब होता है जो गुरु के सानिद में रहकर सिच्छा प्राप्त करें गुरु के पास रहकर सिच्छा प्राप्त करता है उसको हम कहते हैं अंतेवासी तो अपनेज संसकार के बाद बालक दिज ब्रह्मचार तना कि समाप्ति से पहले समावरतन संसकार होता ता तो समावरतन का साब्दी करता घर लोटन्य शिछ प्रद्टी के बाद मालग घर लोटता था, अरथा सिछा समात्य के बाद ग्रस्त जीबन में प्रवेश करना अज आप इसके बाद घुरु सिच सम्मंध ने कि silicon ग्रु के से समंध इंप्पोंगरेंट इस भी आपक आ अपने पुत्र जैसा मानते थे और सिस्य भी अपने गुरू को मानस पिता अपने पिता के समान मानते थे अब इसको हम दो हैडिंग्स में डिवाइड करके कि गुरू के सिस्यों के प्रति क्या करतब्य थे और सिस्यों के गुरू के प्रति क्या करतब्य थे तो सबसे पहले द के सांधिय में शिCHA प्राप्ट कर रहा है गुर्व के पास रहेकर तो गुर्व का दाईट है कि उसके बोज़न आवास बसती रित्यादि की वेबस्ते करना सिस्यों की स्वास्थ विकास करना सब दाई तो था गुरू का आई सिस्यों को भासा धर्म नीत साथ्र का ग्यान अनिवारे रूप से देना और सिस्यों का मार्क दर्सन करना ये सभी गुरू के दाई तो थे सिस्यों के प्रति अब हम देखते हैं सिस्यों के गुरू के प्रतिके अदायत थे तो प्रतिदिन गुरुकुल की सफाई करना गुरु आबास की सफाई करना और गुरुओं के लिए इस्नान पूजा पाट आदी की विवस्ता करना गुरुओं के आदेसों का पूरी करतब निश्टा के साथ पालन करना इस जिस्यों का करतब बिता ठीक ह गुरू तथा गुर्कुल बासियों के लिए बिच्चा मांगना एबं बोजन की विवस्ता करना क्योंकि बोजन के लिए बिच्चा मांगना जरूरी था ठीक है बिच्चा मांगने पर ही गुर्कुल टिके थे उनी से उसका किरियान बेन होता था बिच्चा से ही गुर्व को मानस पिता मानना अपने पिता के समान मानना ये भी सिस्यों का एक कर्तब विथा गुर्व के आदेशों का पूर्ण निष्टा के साथ पालन करना अब इसके बाद चात्रों की स्रेडिया या उपादिया तो बैदिक कालिन सिच्चा वरता में चात्रों की चार उपादिया थी इसना तक बसुरुद्र आदित थी इसको आप ऐसे समझ सकते हैं कि सब्र ठीक है सब्र ऐसे आप इसको त्रीक से समझ सकते हैं कि जब आपको उप B, R, A, इसके बाद आएगा B से बसू, R के बाद आएगा Rुद्र, R से Rुद्र E का मतलब है आदित, जब आपको उपादी पानी होगी तब आपको सब्र करना पड़ेगा, ठीक है? यानि कि इसना तक उसके बाद आएगा बसू, उसके बाद आएगा Rुद्र और उसके बाद वर्स तक अद्यन करने वाले को इसना तक कहेंगे उसके बाद 12 का दो गुना यानि कि 26 वर्स तक अद्यन करने वाले को हम बसू कहेंगे 12 का तीन गुना यानि कि 36 वर्स तक अद्यन करने वाले को हम रुद्र कहेंगे और 48 वर्स तक अद्यन करने वाले को हम आदित दिकाएंगे ठीक है सिंपल आप इसको सब्र से याद रख सकते हैं उपादी पाने के लिए आपको सब्र करना पड़ेगा इसना तक बसु रुद्र आदित थे 12, 24, 36 और 48 या इसको हम ऐसे भी समझ सकते हैं कि अगर एक वेद का ग्याता है उसको हम इसन दृबचे ग्याता हैि। उस समय लिखने की विध्या प्रैचलित नहीं थी भैजडिक काल में आपके प्राया मौकी गवळेएंगे प्रषनेटर विदी ठीक है। प्रवचन विदी जो आपकी मौकिक सिच्छड विदियां वो सभी इसमें आ जाएंगी मैं पॉइंट आपको समझना है कि सिच्छड विदियां मौकिक थी क्योंकि लिखने की विद्या उस समय प्रचलित नहीं थी रटन्त प्रडाली कंठस्ति करड़ पर जादा जोर था ठी इसके बाद बैदिक काल में इस्त्री सिच्छा ठीक है इससे भी सवर्ट कोईशन बनता है कि इस्त्री सिच्छा की विवेचना कीजिए चाहें आपका बैदिक काल हो चाहें बहुत काल हो चाहें मुसलिम काल हो तो बैदिक काल में इस्त्रियों को पुरुष के समान सिच्छ प्राप्त करने का आधिकार था ठीक है कोई भी प्रतिवंद नहीं था इस तरियों पर प्राचीन गरंतों में अनेक बिदुसी मैलाओं का वरणन है ठीक है बिद्वान की जगए पर क्या होगा बिदुसी क्योंकि मैलाओं जो है बिद्वान नहीं बिद्वान पूरुस होता ह मैलाएं बिदुसी होती है तो प्राचीनी ग्रंतों में अनेक बिदुसी मैलाओं का वरड़न जैसे की उर्वसी अपाला गारगी गोसा आधिका मिलता है बाद में क्या हुआ जैसे जैसे हम बौद काल और मुस्लिम काल की तरफ है बाद में बाल विबा और अन्य सामाधी कुर कि अब बादी कालेंik सिच्चा विवस्ता का सब से लाश्ट में मुल्यांकन ठीक है, evaluation करते हैं तो evaluation में सब सबसे पहले तो हम देखेंगे गुड़ सबसे पहला गुड़ किया आप जैसे आपका लॉंग में कोईशन आ जाता है कि बैदी कालिन सिच्छा वरस्ता का मुल्यांकन किजिए तो आपको यह जो पॉइंट्स है वह आपको हैडिंग्स बनानी दिए कि सबसे पहले हम एडिंग समसे बिलोंग करता हो सिच्छ वबस्ता जो है भीच्षय अ act virus Max했다 निरवर्त ही कि उसका विकास किया जाए मैं चारेत्री वन नयतिग विकास पर ल तूब धिया जाता कि घुट्थी का सरवांगेग्र विकास ब्ल दिया जाता था क्योंकि बच्चा ho रहा होता है विकास करना करना अची बात है ऐसे हम गुडों में ले ले लेंगे जैसे हैं जिब हम गुडों में कहते हैं तब हम इसमें क्या लिखेंगे कि आद्यात्मिक्ता को विसेश महत देना अच्छी बात है क्योंकि आद्यात्मिक्ता से हमें मन की सांती पराप्त होती है और मन की सांती कौन नहीं पराप्त करना चाहेगा लेकिन जब हम दोसों में बात करते हैं तब हम क्या कहते हैं कि आद्यात्मिक कि इस तरी सिच्छा को इस्तान तो वेधी । use ए लगे अ गुड़ों में कहेंग लेकिन हम आपके लेकिन कई सभवत सिच्छा को इस्तान तो था लेकिन जब गूर्कूली इतने दूर-दूर हैं तो इस्ती हो को सिच्छा आसानीक केसे और वेकिन ज़ादा तर उस समय भी इ पर दोसों में क्या कहते हैं कि सिच्छा को सत्छा को इस्थान दिया खथी बराबरती कि अब इसके बाद गुरू को इस्थान हो गो तिया गया गए गुरूर ब्रह्माल गुरूर विष्णू गुरूर देवो मैसुरा गुरूर साचात पुरम ब्रम्मा के समान वाना गया है ठीक है और गुरू को उंचा इस्थान देना अच्छी बात होती है क्योंकि ये गुरू होता है वो सिष्ष्ष्य का मार्ग दर्शक होता है ऐसे हम इसको गुड़ों में ठीक है लेकिन जब इसीबात को हम दोसों में भी लिख सकते हैं कि चात्रकों नीचा स्थां रिख्या बाल केंदी तो नी चाहिए लेकिन उन्होंने क्या किया गुरु को केंदे में रखा गुरु को उचह थां दिया ठीक है इए की बात को को कैसे गुरों में लिखना है कईसे दोसों में लिखना ये बात है अगला गुर् patch के आए कि पार्टे करव में पर जोर दिया जाए, सांसारिक सिच्छा पर जोर दिया जाए, मन की सांती के लिए आद्यात्मिक सिच्छा और अपने जीवन निर्वा के लिए सांसारिक सिच्छा जरूरी होती है, लेकिन दोसों में क्या कहते हैं, इसमें कहेंगे कि आद्यात्मिक पर बहुती ज्यादा जो उपवनों में स्वच बातावड में हुआ करते थे और अरस्तु ने कहा है कि स्वच्ट सरीर में स्वच्ट मस्तिस्क का निर्माड होता है यानि कि जब बातावड स्वच्ट होगा ठीक है तो बातावड स्वच्ट होगा बच्चा स्वच्ट रहेगा और जब बच्चा रहेगा ठीक है तो ये अच्छी बात है कि गुरुकुलों का बाता बड़ वहती सच हुआ करता था अब दोस्त क्या कहते हैं सबसे पहला दोस्त है कि गुरुकुलों के किरियानवेन के लिए कोई उचित प्रबंद नहीं था ठीक है जैसे प्रेजेंट में हम देखते हैं कि सि अब कभी भीच्छा नहीं मिली तो जो है गुरुकुलों के क्रियानवेन के लिए कोई उचित प्रबंद नहीं था अगला दोस्त के आया कि रटने पर विसेशबल था जो करके सीखने की अंबाद करते हैं वैसा कोई जो है इस समय नहीं था यान कि करके सीखने पर जोर नही हुआ करते थे अगर गुरुकुलों का कोई भी सिखसेपालट नहीं करता है तो उसको गुरुकुल से बाहर निकाल दिया जाता था अगला दोस्त क्या है कि धार्मिक सिख्छा पर हद से ज्यादा बल देना ठीक है तो हमने गुडों में बात की कि धार्मिक और सांसारिक दो को बढ़ावा मिला और इससे क्या हुआ जो हमारी बैदिक कालिन सिख्छा विवस्ता में भी कर्म कांड जो बहुत कालिन सिख्छा है उसमें भी कर्म कांडों को बढ़ावा मिला और इसके बाद मुस्लिम काल के आकरमत कारी आते हैं ठीक है मतलब कर्म कांडों को जब बैदिक काल में इस्थ्ट्री सिच्छा सीमित थी क्योंकि गुर्कुलों की संख्या बहुत थी कम थी गुर्कुल बहुत दूर दूरहा करते थे इसलिए सामाने कोई भी बेटियों को इतनी दूर सिच्छा लेने के लिए लोग नहीं बेचते थे तेश्नेश्ट गूरकुलों की अल्फ संख्या और घर से बहुत दूर उना यही तो इस्तरी सिच्छा सीमित इस्तरी सिच्छा की बज़े थी कि गूरकुलों की संख्या कम थी अगला दोस्के आया कि लोकिक समस्यां को भूल कर आध्याथमिक्ता पर जोर ठीक है अगली वीडियो में कवर करने की कोर्सिस करेंगे आपके बातों को, आपके बीचारों को, ठीक है, मिलते हैं नेक्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुडबाई.